हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हम लोग पढ़े थे worksheet five subtraction, subtraction of five digit number and six digit number. आज हम लोग स्टडी करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ सब्ट्रैक्शन। सब्ट्रैक्शन की प्रॉपर्टीज क्या है? We already know seven minus zero is equal to seven, seven minus zero equal five, sorry five minus zero equal five. Remember, okay. When we subtract zero from a number we get the number itself. इसका मतलब क्या हुआ कि हम किसी भी नंबर को जब जीरो से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमको वही नंबर रिटर्न में मिलेगा। जैसे यहाँ पे मिला seven minus zero seven, five minus zero five. Worksheet six, subtract the following sixteen minus zero. अभी हम लोग जीरो की प्रॉपर्टीज रीड किए, क्या है? When we subtract zero from a number we get the number itself. Itself बोला तो अभी कौन, कौन सा नंबर हमको आंसर मिलेगा? सिक्सटीन। ठीक है, seventy eight minus zero seventy eight, eighty two minus blank is eighty two. अब एटी टू है, यहाँ पे भी एटी टू है, तो हम क्या माइनस करेंगे तो हमको सेम आंसर मिलेगा? Of course zero. So we write here zero. यहाँ पे भी हम क्या लिख देंगे? जीरो। ब्लैंक माइनस जीरो। अब जीरो में हम लोग क्या माइनस करेंगे तो सेवन हंड्रेड थर्टी टू मिलेगा। इटसेल्फ मतलब उसी नंबर को सेवन हंड्रेड थर्टी टू। नेक्स्ट क्या है? Blank minus zero, one, one thousand six hundred eighty nine. So one thousand six hundred eighty nine. Next क्या है? अब जीरो से माइनस कर देते हैं, इक्वल नंबर आ जाएगा। फिर से जीरो से माइनस कर देते हैं, इक्वल नंबर आ जाएगा। अब यहाँ पे आंसर क्या है? Six thousand nine hundred fifty five. तो हम वही नंबर लिख देते हैं क्योंकि जीरो से हम लोग माइनस करेंगे तो फिर से एग्जैक्ट वही नंबर रिटर्न में मिलेगा। अब जीरो में हम जीरो ही माइनस करेंगे तभी हमको जीरो रिटर्न मिलेगा। तो Worksheet 6 बहुत ही ईजी था हमारा, कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे सब्ट्रैक्शन ओरली। ओरली मतलब डायरेक्ट कर लेना without copy pen. Okay, subtract thirty from ninety orally. अभी हमको सब्ट्रैक्ट करना है। Ninety minus thirty, zero minus zero क्या आता है? जीरो, डायरेक्टली लिख दिए। Nine minus three six, so we write here six, तो आंसर इज सिक्सटी। अभी देखो हम लोग वर्कशीट सॉल्व करते हैं तो आप लोग को ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। In the same way we can subtract five hundred from nine hundred. जब भी ज़ीरो वाला क्वेश्चन हो तो हमको क्या करना है, अभी देखो यहाँ डबल ज़ीरो, यहाँ पे भी डबल ज़ीरो, तो डायरेक्टली टू ज़ीरो आप लोग लिख दिए डबल ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, फाइव एंड नाइन, तो अब हम लोग सिर्फ नाइन और फाइव को माइनस करेंगे और ज़ीरो तो हमको ऑलरेडी मालूम है कि ज़ीरो होगा। So nine minus five four, so answer is four hundred.
नेक्स्ट क्या है? Two thousand from six thousand तो अभी हम लोग ज़ीरो रीड किया तो पहले हम लोग थ्री ज़ीरो को लिख लेते हैं, लिख लिए। अब six minus two four so answer is four thousand और देखो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना, मैं लास्ट वीडियो में भी आप लोगों को बताई थी फ्रॉम अगर लिखा हुआ होगा तो फ्रॉम का मतलब क्या होता है, जो फ्रॉम के बाद वाले नंबर है उसको हम लोग फ़र्स्ट प्लेस में लिखेंगे और फ्रॉम से पहले वाले नंबर को उसके बाद, ठीक है ना? मिस्टेक नहीं करना। अगर तुम लोग यहाँ लिख दोगे two thousand minus six thousand तो होगा क्या माइनस? नहीं होगा, आंसर माइनस में आएगा। तो उसी हिसाब से हम लोग को वर्क करना है, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्कशीट सॉल्व करते हैं। Worksheet seven, sixty minus twenty, तो पहले तो ज़ीरो लिख लेते हैं, वन टाइम्स ज़ीरो है, ज़ीरो लिख लिया। Six minus two four, so answer is forty. Ninety minus zero है तो पहले ज़ीरो लिख लेते हैं। Nine minus two seven, so answer is seventy. Forty minus thirty, पहले ज़ीरो लिख लिए। Four minus three one, so answer is ten. Zero लिखना था ज़ीरो लिख लिए। Eight minus three five, so answer is fifty. Four hundred, अब देखो टू टाइम्स ज़ीरो तो पहले टू टाइम्स ज़ीरो लिख लिए। अब देखो four minus two two, so answer is two hundred. अब देखो यहाँ पे भी two times zero, two times zero लिख लेते हैं। Seven minus three four, so answer is four hundred. Two times zero है one two. Nine minus four five. Nine hundred minus four hundred is five hundred. अब देखो यहाँ पे थ्री ज़ीरो है, three zero, three times zero लिख दिए। Eight minus three five, so answer is five thousand. अभी देखो नेक्स्ट टाइम फिर से four three zero one two three, seven minus four three, so answer is three thousand. Eight thousand minus six thousand, पहले तो ज़ीरो लिख लेते हैं, one two three, eight minus six two, so answer is two thousand. Three times zero है, वन टू थ्री। अब देखो थाउजेंड के प्लेस में क्या है, seven, seven minus seven zero, two minus one one, so answer is ten thousand. Zero zero one two three five, देखो अब थाउजेंड के प्लेस में फोर है और यहाँ फाइव, तो five minus four one, four है, डायरेक्टली फोर लिख देंगे, answer is forty one thousand. Triple zero triple zero, ठीक है, one two three, nine minus nine zero, nine है, नाइन लिख दी, ठीक है। अब आंसर क्या आ रहा है, answer is ninety thousand. Next three times zero, three times zero, one two three, six minus one five, one minus one one, so answer is fifteen thousand.
सॉरी यहाँ पे सिक्स माइनस वन क्या हो गया? Five and one minus one zero. So answer is five thousand. तो हमारा Worksheet-7 कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लर्न करेंगे वर्ड, वर्ड्स प्रॉब्लम्स। ठीक है, words problem and Worksheet-8। Worksheet-6 और 7 हम लोग कवर कर लिए हैं। अगर इसमें कोई भी आप लोग को प्रॉब्लम हो या कंफ्यूजन हो तो आप लोग कमेंट में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो आप लोग को अच्छा लगा हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.